हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहला क्वेश्चन एक रिटेल इन्वेस्टर का होगा कि यार अभी Stock Market नीचे गिर रहा है तो आप लोग सारी चीज़ें बेच कर निकल जाए कि उसमें होल्ड करें या क्या करें। तो आप लोगों को पता ही है सबसे ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर पीटता है Stock Market के अंदर, उसको यार डर डराया जाता है। और उसके साथ साथ टीवी पर टीवी की बात करें या कोई भी न्यूज़ की बात करें या न्यूज़ जो यार आर्टिकल्स आप लोग पढ़ते हो तो वहाँ पर भी यार डराया जाता है कि यार इतना ज़्यादा माइनस जाएगा, इतना ज़्यादा माइनस जाएगा। और जो सारे सारे बड़े जो यार आप लोग बोल सकते हो बड़े इन्वेस्टर्स है, बिग इन्वेस्टर्स है, वो क्या करते हैं उन लोगों को डराते हैं, रिटेल इन्वेस्टर को डराते हैं और अचानक से इसमें यार बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पैसे डाल देते हैं Stock Market के अंदर। और Stock Market के अंदर अंदर अच्छी खासी क्वांटिटी में लोअर बेस पर मतलब यार बॉटम पर डाल देते हैं पैसा और मार्केट को ऊपर ले जाते हैं। और हम रिटेल इन्वेस्टर क्या करते हैं, ऊपर जाने के बाद जो मार्केट होता है वो ऊपर जाने के बाद हम फिर से खरीदना चालू करते हैं। तो ये ये पूरा पूरा सीन होता है। तो आप लोगों को ये पूरा पूरा सीन आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा कि यार अभी यार 2020 की बारे बात करें तो इसमें कितनी बार इसमें प्रॉफिट बुकिंग इस तरह की देखने को मिल रही है और इससे भी बड़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, तो उसमें क्या हुआ था वो भी आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो ये वीडियो अंदर देखते रहो, आप लोग हंड्रेड टाइम से वीडियो अच्छा लगेगा। सबसे पहले चार्ट के ऊपर चलते हैं। यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो ये सेंसेक्स इंडेक्स है और यहाँ पर से सेंसेक्स की बात करें तो यहाँ पर वन डे में आप लोग देख सकते हो इसमें बहुत ही बड़ी गिरावट देखने को मिली है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये 432 पॉइंट कोई छोटी अमाउंट नहीं है, एक चीज़ बता देता हूँ। और यहाँ पर से यार आप लोग देख सकते हो तीन point three point one four percent मतलब थ्री तीन पॉइंट चौदह परसेंट का आ, ये गिरावट है। और उसके साथ साथ यहाँ पर सर वन वन मंथ की बात करें ना तो अच्छी खासी रैली आ गई थी और उसके बाद ये गिरावट देखने को मिली है। और यहाँ पर सर सिक्स मंथ की बात करें तो यहाँ पर से आप लोगों को समझ में आएगा कि यार क्यों ऑलवेज Stock Market है ना ऐसे ऐसे जाता है, ठीक है। आप लोगों को बता देता हूँ ऐसे ऐसे जाता है, ऑलवेज Stock Market ऐसे ही जाता है। इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। आप लोग जब भी प्रॉफिट बुकिंग होती है तब आप लोगों को पेशेंस रखनी पड़ती है। आप लोग पेशेंस रखोगे Stock Market के अंदर, मैंने पहले भी बोला है और अभी भी बोल रहा हूँ, Stock Market में पैसे लाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। आप लोग पेशेंस लाते हो, पेशेंस लाते हो Stock Market के अंदर और थोड़े पैसे लाओगे ना तो 500 करोड़ रुपए आप लोग बना सकते हो 500 रुपये से, ठीक है। 500 करोड़ रुपए बना सकते हो 500 रुपये से। और 500 करोड़ रुपए आप लोग लाते हो पर पेशेंस नहीं है ना आप लोगों के हाथ में या आप लोगों के मन में, तो आप लोग 5 रुपये भी नहीं कमा सकते, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। तो यहाँ पर सिर्फ आप लोगों को मैं इसके चार्ट ऊपर से आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। देखो एक तो आप लोगों को यार यहाँ पर से अच्छा खासा ये चार्ट चल रहा था, ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था। तो यार यहाँ पर इस लेवल पर आप लोग देखोगे, दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। देखो यहाँ पर आप लोगों को एक तो तीन परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही थी और उसके साथ साथ यहाँ पर आप लोग फोर्टीन ट्वेंटी फोर सितंबर की बात करें ना तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी तो अभी तो यार three point one four percent की ही इसमें लोअर सर्किट लगी है। पर यहाँ पर पहले के टाइम की बात करें सितंबर या सितंबर महीने में तो उसमें ऑलमोस्ट सेवन परसेंट की इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, आठ सौ पॉइंट। कोई मजाक बात नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, ऐसी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद फिर से आगे गया मार्केट, मार्केट आगे गया और उसके बाद थोड़ी और प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो यहाँ पर से भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ कि यार इसमें कितनी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी। ऑलमोस्ट टू परसेंट के आसपास की प्रॉफिट बुकिंग इसमें भी देखने को मिली थी। तो यहाँ पर सर अभी की बात करें तो यार इसमें जो रैली देखने को मिली ना, तो आप लोग देख सकते हो कितनी ज़्यादा बड़ी रैली, मतलब यार आप लोगों को कितने मन से रैली इसमें देखने को मिल रही है वो आप लोगों को मैं बताता हूँ। उसके बाद आप लोगों को पता चलेगा कि यार ये रैली कितनी ज़्यादा बड़ी थी। सर टोटल सत्रह परसेंट की ये रैली थी दो हज़ार पॉइंट्स की, ठीक है। दो हज़ार आप लोग मान के चलो कि यार इक्कीस सौ पॉइंट की ये पूरी पूरी रैली थी, ट्वेंट इक्कीस सौ पॉइंट, इक्कीस हज़, इक्कीस सौ पॉइंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर सर आप लोगों को अठारह परसेंट के आसपास की रैली थी और उसके बाद दो तीन चार पाँच छः सात परसेंट की प्रॉफिट बुकिंग आए तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को अभी यार पेशेंस रखना है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, अभी यार आप लोगों को थोड़ी बहुत स्टॉक्स बताता हूँ जो आप लोगों को मैं आ, पता चलेगा कि यार वहाँ पर आप लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। और जो आप लोगों को मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि यार आप लोग आलतू फालतू अभी के टाइम, अभी के टाइम की बात करें तो कोई भी आलतू फालतू stock में इन्वेस्ट मत करना। जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग शेयर्स है उसमें ही इन्वेस्ट करना। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यार कभी भी कभी भी मार्केट गिरेगा ना, कोई भी टाइम, कोई भी टाइम, तो यार यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है, जो अच्छे शेयर्स है ना, अच्छे शेयर्स, और आप लोगों को यार भले ही हाई अमाउंट में देखने को मिले, पर जो अच्छे शेयर्स है ना, तो यार वो ऑलवेज ऊपर जाते हैं, ठीक है। टाइम लगता है उसको रिकवर करने में। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कोविड की सिचुएशन में क्या हुआ था। तो देख देखो यार यहाँ पर से यार बारह हज़ार, तेरह हज़ार, बारह हज़ार के आसपास का ये सेंसेक्स चल रहा था और चला ये सात हज़ार पाँच सौ तक चला गया था, ठीक है। तो ये आप लोगों को चीज़ ध्यान में रखनी है, सात हज़ार पाँच सौ तक चला गया। और अभी की बात करें तो यहाँ पर यार तेरह हज़ार सात सौ तक, तेरह हज़ार सात सौ को भी यार टच करके आया है, ठीक है। तो उसके बाद तो यार थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। अभी हम डायरेक्ट शेयर्स के ऊपर चलेंगे, उसके ऊपर मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा, पर एक दो शेयर्स आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, उसके ऊपर से आप लोगों को पता चलेगा कि यार आप लोगों को ये जो शेयर्स होते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये है बजाज फाइनेंस। आप लोगों को पता ही है जो यार आप लोग फाइनेंस सेक्टर की बात करें ना तो उसका एक दिग्गज, मतलब यार सबसे बड़ा मार्केट में दिग्गज हो यार वो है बजाज फाइनेंस। तो यार यहाँ पर सर आप लोगों को बजाज फाइनेंस की बात करते हैं, आज के दिन पाँच हज़ार पाँच पर क्लोज हुआ है ये। और इसमें देखो यार टोटल चार परसेंट, चार point four point seven one percent का इसमें टोटल डाउनफॉल देखने को मिला है। और यहाँ पर से फाइव डेज़ की बात करें ना तो ये अच्छा खासा ऊपर चला रहा था और ये पूरा पूरा करेक्शन आने के बाद इसमें थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है। पर यहाँ पर सर आप लोगों को मैं यही समझाना चाहता हूँ यार अच्छे शेयर्स होंगे तो देखो यार यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो जो यार ये एक अच्छा share है बजाज फाइनेंस, तो उसका कोविड पहले की सिचुएशन की बात करें तो ये पाँच चार हज़ार नौ सौ के आसपास ये चल रहा था और अभी देखो अरे वो कितना ज़्यादा गिर गया, दो हज़ार के आसपास आ गया था, दो हज़ार भी नहीं अठारह सौ के आसपास आ गया था ये पूरा पूरा share. और अठारह सौ के बाद जो उसकी पहले की सिचुएशन थी ना, जो यार पहले की सिचुएशन जो यार चार हज़ार नौ सौ के आसपास की थी, उसको भी उसने ब्रेक कर दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, इसको भी इसने ब्रेक कर दिया है। तो जो अच्छे शेयर्स होते हैं हमेशा हमेशा हायर हाई बनाते हैं, मतलब जो पिछला वाला लो था उससे उसका हाई, उसका जो हाई होगा उसका लो होगा वो हाई होगा, ठीक है। तो वो आप लोगों को मैं समझाता हूँ, देखो यार ऐसे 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 होता है। तो ये वाला लो है ना, तो इससे भले ये डाउन जाए फिर भी इससे तो ज़्यादा ही होगा, ठीक है। और इसके बाद ये वाला लो इससे तो ज़्यादा ही होगा, इस वाले लो से, इस वाले लो से ये ज़्यादा ही होगा, इस वाले लो से ये ज़्यादा ही होगा। तो ये पूरा पूरा सीन होता है। बजाज फाइनेंस भी एक अच्छी कंपनी है जो आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो। और उसके साथ साथ यहाँ पर से यार आई सी आई सी आई आई है, और उसके साथ साथ बैंकिंग सेक्टर में कोटक है, उसके बाद एच डी एफ सी है, और उसके साथ साथ यहाँ पर से यार बैंकिंग सेक्टर की बात कर रहा हूँ यहाँ पर ये तीन चार है। और उसके साथ साथ यहाँ पर सर और भी बहुत सारी जो सेगमेंट्स है, जैसे कि यार इन्फोसिस है, वीप्रो है, उसके साथ साथ मदरसन सुमी है। इसमें तो अभी यार थोड़ा बहुत करो करेक्शन देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में, पर ये सारी के सारे जो स्टॉक्स है ना वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। तो ये चीज़ याद रखना, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग आप लोग गिरावट में खरीदते हो तो आप लोगों को हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होगा। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आ रहा हूँ कि यार आप लोगों को कौन कौन से लिस्ट पूरा पूरा बताऊँगा कि यार ये ये सारे के सारे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग जो शेयर्स है, ठीक है। तो बस आज आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो पसंद है तो लाइक मारो, चैनल पसंद सब्सक्राइब मारो। ऐसे मेरे वीडियो घंटे देखना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहो बेल आइकन दबा के। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.